बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे एक और जिगर की गर्मी की शरबत के बारे में। आम अल्फाज में अगर A L T S G P T rise हो तो ये शरबत इस्तेमाल करना चाहिए। इसका नाम है Hepa-merz Syrup. ये ब्रोक्स कंपनी की प्रोडक्ट है। इसके फार्मूले की तफसील में जाने से पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पे नए हैं तो सब्सक्राइब और फॉलो करें। साथ में हमें सपोर्ट करने के लिए वीडियो लाइक और शेयर करें। शुक्रिया। इसका फार्मूला है ऑर्निथिन, ये अमाइनो एसिड है, अर्जिनिन से बनता है, ग़िज़ाई न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट है और वाउंड हीलिंग, ज़ख़म इन्फ्लेमेशन को ठीक करने वाला इफ़ेक्ट है इसका। इसके अलावा ये दवाई जहरीली अमोनिया को गैर जहरीली यूरिया में तब्दील करती है जो गुर्दों के ज़रिए खारिज हो जाता है। इन्हें डिटॉक्सिफिकेशन करता है, ख़तरनाक जहरीली मवाद को जिस्म से निकालता है, जिससे जिस्म को, जिगर को अपनी रूटीन के काम को आसानी से तमाम करने में मदद मिलती है। इसके अलावा डिटॉक्सिफिकेशन की मदद से ब्लड, खून में अमोनिया की हाई सतह को कम करता है, जिसे हाइपर अमोनिया कहते हैं, जो जिगर की ज़्यादातर बीमारियों में एक आम मसला है। इसके अलावा इसमें मौजूद है एल अस्पार्टेट, जिगर की ख़राब खलियों सेल्स की रिजनरेशन करता है, रिपेयर करता है और मुरम्मत करता है। Hepa-merz Syrup शदीद और दायमी hepatitis, liver cirrhosis, fatty liver और तमाम हेपेटोटॉक्सिक दवाइयों के साथ एक मुआविन इलाज के तौर पर इस्तेमाल हो सकता है। यानी जो दवाइयाँ पैरासिटामोल वगैरह जो S G P T rise करता है उसके साथ भी यूज़ हो सकता है। इसके अलावा ऑर्निथिन एल अस्पार्टेट के अलावा इसमें बहुत सी nicotinamide, riboflavin वगैरह विटामिन मौजूद है जो लीवर टॉनिक है और लीवर की सेहत के लिए ज़रूरी है। इसका खुराक और तरीक़ा इस्तेमाल ये है कि बालिग़ अफराद दो खाने के चमचे यानी तीस मिलीलीटर दिन में दो मरतबा, बच्चे एक चाय का चम्मच यानी पाँच मिलीलीटर दिन में दो बार। गुर्दों के मरीज़ खून में यूरिया और सीरम क्रेटिनिन की बाकायदगी से निगरानी के बाद इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साइड इफ़ेक्ट्स में आता है कै, मतली, खांसी, पट्टों में दर्द, डायरिया वगैरह इसमें शामिल है। शुक्रिया।